हैं जो कि बेसिक्स हैं उसके बारे में।
प्रोग्रामिंग language जो फंडामेंटल्स हैं, जो कि बेसिक्स हैं उसके बारे में। और एक बार आप लोग जब बेसिक्स समझ गए तो बाकी जो आगे की चीज़ें हैं वो बहुत ही आसान हो जाती हैं। तो कोई भी आपको प्रोग्रामिंग language सीखना है, नॉट ओनली Python, वो चाहे कोई भी प्रोग्रामिंग language हो, उसमें कुछ बेसिक फंडामेंटल्स चीज़ें होती है जो कि सेम रहते हैं हर प्रोग्रामिंग language में। तो हम लोग जो अभी सीखने वाले हैं वो मोर और लेस उस टाइप की ही चीज़ें सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले कोई भी प्रोग्रामिंग language होगी उसका एक सिंटेक्स होगा, ठीक है, मतलब चीज़ों को लिखने का तरीका कैसे है। और प्रोग्रामिंग language जो आप day to day language use करते हो बिल्कुल उसकी तरह ही होती है। फॉर एग्जांपल अगर आप हिंदी में लिखते हो या हिंदी में बातचीत करते हो तो उसका एक तरीका होता है, बेसिकली एक सिंटेक्स होता है। तो ऐसे ही जैसे अगर आप इंग्लिश में बात करते हैं तो इंग्लिश में बात करने का एक तरीका होता है कि पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब आएगा, फिर ऑब्जेक्ट आएगा, और भी बहुत सारे सिंटेक्स होते हैं। तो सिमिलरली प्रोग्रामिंग language में हर प्रोग्रामिंग language का एक अपना सिंटेक्स होता है। तो सिंटेक्स बेसिकली क्या है, वो बताता है कि कोई भी चीज़ को आप कैसे लिख सकते हो, कैसे यूज़ कर सकते हो, और उसका क्या सिंटेक्स होगा, क्या तरीका होगा उसको लिखने का। अब उसके बाद जो है नेक्स्ट जो बहुत ही फंडामेंटल, बहुत ही बेसिक चीज़ है वो होती है डेटा टाइप। डेटा टाइप यानी कि आप बता रहे हो कौन सा, कौन सी जो चीज़ है वो किस टाइप की है, ठीक है। जैसे कि आप जो पैसों की, जब भी आप पैसों की बात करते हो तो पैसे हमेशा न्यूमेरिक टाइप की चीज़ें होती हैं, ठीक है। उसी तरह अगर आप और भी अगर आपको इजी एग्जांपल दूँ तो जैसे आप जैसे दूध लेने जाते हो तो आप हमेशा लीटर्स में लेते हो, ठीक है। कोई सब्ज़ी खरीदने जाते हो तो हमेशा किलो में ख़रीदते हो। सिमिलरली अगर आप पेट्रोल लेने जा रहे हो तो वो हमेशा लीटर में होता है। तो ये यानी कि बेसिकली हम बात कर रहे हैं कौन सी चीज़ है और उसका डेटा टाइप क्या है। अगर थोड़ा टेक्निकल बात करूँ प्रोग्रामिंग language में तो हम बताते हैं कि जो हम डेटा यूज़ कर रहे हैं वो या न्यूमेरिकल है या वो इंग्लिश टाइप का है यानी कि स्ट्रिंग है, या वो डिफरेंट data types का भी हो सकता है, जैसे कि लिस्ट हो गया, डिक्शनरी हो गया, या जेसॉन हो गया, रेस्ट हो गया, इन सब चीज़ों का की तरह भी हो सकता है। अब इसकी इन सब डेटा टाइप की ज़रूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि ह्यूमन बहुत ईजिली चीज़ों को समझ जाता है, लेकिन कंप्यूटर को अगर आपको कोई भी चीज़ एफिशिएंट तरीके से समझानी है तो उसको पहले डेटा टाइप आपको बताना पड़ेगा। और एक बार आपने डेटा टाइप बता दिया तो कंप्यूटर बहुत ही तेज़ी से और एफिशिएंट मतलब फास्ट तरीके से काम कर पाएगा। तो इसलिए डेटा टाइप बताना बहुत ही ज़रूरी होता है। और डेटा टाइप हम लोग देखेंगे कि किस टाइप्स के डेटा टाइप हैं इसमें Python में और हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन डेटा टाइप जो है बिल्कुल बहुत ही बेसिक चीज़ है और ये तो आपको आनी ही चाहिए। और ये मैं सिर्फ Python की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर कोई भी language आप सीख रहे हो तो डेटा टाइप आपको सीखना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही आपकी गाड़ी आगे बढ़ेगी।
अब डेटा टाइप के बाद जो चीज़ आती है वो आती है फ्लो कंट्रोल की। जब भी आप कोई प्रोग्राम लिखते हो, आप उसका कोई ना कोई लॉजिक बनाते हो। ठीक है कि आपका प्रोग्राम का पहला स्टेप क्या होगा, फिर दूसरा स्टेप क्या होगा, फिर तीसरा स्टेप क्या होगा। तो इस चीज़ को जो हम बोलते हैं फ्लो कंट्रोल, यानी कि जैसे अगर आप प्रोग्राम, अगर मैं फिर से बहुत ही एक इजी एग्जांपल लूँ तो जब आप एटीएम से पैसे विड्रॉ करने जाते हो तो आप एक स्टेप फॉलो करते हो। जैसे कि आप सबसे पहले एटीएम के पास जाके आप एटीएम में अपना कार्ड इंसर्ट करते हो, ठीक है, वो आपका स्टेप नंबर वन हो गया। उसके बाद स्टेप नंबर टू में आप से एटीएम पिन माँगता है, फिर आप पिन एंटर करते हो। उसके बाद जो स्टेप नंबर थ्री हो गया कि एटीएम जो है वो एटीएम आपका एटीएम कार्ड और एटीएम पिन वेरीफाई करता है। उसके बाद स्टेप नंबर फोर हो गया, अगर आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुल है कि नहीं वो चेक किया जाता है। फिर स्टेप नंबर फाइव हो गया कि देखा जाता है कि आप जो भी आपसे पूछा जाता है कि आप कितने रुपए विड्रॉ करना चाहते हो, ठीक है, तो ये स्टेप नंबर फाइव हो गया। सिमिलरली स्टेप नंबर सिक्स में जो भी आपने पैसा मांगा है वो चेक किया जाता है कि वो आपके अकाउंट में है कि नहीं है। अगर है तो वो आपको दे दिया जाता है, अगर नहीं है तो आपको एरर मैसेज आ जाता है और जो भी मैसेज होता है वो डिस्प्ले करवाया जाता है कि you don't have sufficient balance या उस टाइप की चीज़ें। तो ये जो चीज़ है या ये जो स्टेप्स है वो बेसिकली हमारा फ्लो है और हम लोग जो है वो फ्लो कंट्रोल डिसाइड करते हैं डिफरेंट डिफरेंट उसके लिए कंट्रोलर्स होते हैं। तो हम लोग बात करेंगे कौन कौन से फ्लो कंट्रोल, ये फ्लो को कंट्रोल करने के लिए Python में हम किस टाइप की चीज़ों को यूज़ करेंगे। अगेन जो फ्लो कंट्रोल है बड़ी बेसिक चीज़ है और हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ये होता है, ये आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद बात करते हैं ऑब्जेक्ट एंड क्लासेस की। जितनी भी हाई लेवल की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है उसमें ऑब्जेक्ट एंड क्लासेस का कॉन्सेप्ट होता है, ताकि आप जो प्रोग्राम है वो बहुत ही ईजिली लिख सको और उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सको, यानी छोटे छोटे मॉड्यूल में आप अपने प्रोग्राम को डिवाइड कर सके हो। और लेटर ऑन जब आपको कुछ नई फंक्शनैलिटी उसमें यूज़ करनी है तो आप पुरानी फंक्शनैलिटी को यूज़ कर सको, ऐसा ना हो कि आपको शुरू से सारी चीज़ें दोबारा बनानी पड़ रही है, ठीक है। तो ये इसलिए ऑब्जेक्ट एंड क्लासेस का कॉन्सेप्ट होता है। अगेन इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे जब हम लोग प्रोग्रामिंग वगैरह लिखेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको फंडामेंटल बताना चाहता था। तो ये जो चीज़ें हैं, ऑब्जेक्ट हो गया, क्लास हो गया और फंक्शंस, ये सब बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाली है। फंक्शंस की बात करें तो फंक्शंस अगर आप जैसे आप एक टीवी का रिमोट लेते हो तो आपका जो टीवी का रिमोट है वो डिफरेंट टाइप के काम करता है। फॉर एग्जांपल उसमें ऑप्शन होता है कि वो आपका चैनल चेंज कर सकता है या आपको वॉल्यूम कम ज़्यादा करना है तो उस टाइप की चीज़ें कर सकते हो। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये फंक्शंस हैं। आपका टीवी रिमोट जो है डिफरेंट टाइप के फंक्शंस परफॉर्म कर रहा है। तो अगर Python के लैंग्वेज में बोलूँ तो आप एक टीवी रिमोट नाम का क्लास बना सकते हो, उसके अंदर डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स होंगे जो कि आपके बटन हो गए और वो सब डिफरेंट डिफरेंट एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं, यानी डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं।
और उसके बाद जो है हम बात करेंगे फ़ाइल हैंडलिंग की और हम बात करेंगे डेटाबेस डेटाबेस कनेक्शन वगैरह की। तो फ़ाइल हैंडलिंग अगेन बहुत ही बेसिक चीज़ है। जब भी आप डेटा को कहीं स्टोर करना चाहते हो तो आपको या फ़ाइल की या डेटाबेस की ज़रूरत पड़ेगी। क्योंकि यूजुअली अगर आप जैसे for example day to day life में भी अगर काम करते हो, कुछ चीज़ें होती है जो आपको स्टोर करके रखनी पड़ती है फ्यूचर यूज़ के लिए तो उस केसेस में आप क्या करते हो, या तो आप उसको नोटबुक में लिख लेते हो, या आज की डेट में नोटबुक में कोई नहीं लिखता, उसको आप या तो मोबाइल में ही नोटपैड में या कहीं पे लिख के उसको सेव कर लेते हो। तो उन सब चीज़ों के लिए कोई भी ऐसी चीज़ है जिसको हम स्टोर करके रखना चाहते हैं लंबे टाइम के लिए, उसके लिए हमें फाइल्स की ज़रूरत पड़ती है या तो हम डेटाबेस यूज़ कर सकते हैं। अब फ़ाइल और डेटाबेस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। फ़ाइल उस टाइप की चीज़ों के लिए आप यूज़ कर सकते हो जब आपका डेटा साइज़ बहुत ही स्मॉल हो। डेटाबेस अगेन जब जैसे ही आपका कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बहुत बड़ा हो जाता है या आपकी जो एप्लीकेशन है वो बहुत बड़ी है तो आपको आप सिर्फ फ़ाइल यूज़ करके काम नहीं चला सकते हो, आपको डेटाबेस वगैरह यूज़ करना पड़ेगा। तो ये सब थे हमारे बेसिक्स। अब बात करेंगे Python syntax की। तो Python का जो सिंटेक्स है बहुत ही सिंपल है। इसमें जब भी आप Python प्रोग्राम लिखोगे तो जो फाइल है जिसमें आपने प्रोग्राम लिखा है उसको आप सेव करोगे और उसको सेव करोगे डॉट पी वाई एक्सटेंशन से। तो प्रोग्राम का नाम कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो एक्सटेंशन है वो डॉट पी वाई होगी। ठीक है, तो जैसे आपको टेक्स्ट फाइल है तो टेक्स्ट फाइल की extension dot T X T होती है, ऐसे ही ई एक्स जी फाइल है तो उसकी डॉट ई एक्स जी होती है, ऐसे ही Python प्रोग्राम की डॉट पी वाई होती है एक्सटेंशन। और इसके अलावा जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ Python में है वो है Python इंडेंटेशन। Python इंडेंटेशन क्या करता है, वो चीज़ों को बहुत ही बेसिकली ईजी बना देता है और इंडेंटेशन से आपको ब्लॉकिंग पता चल जाएगी, यानी एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक को जो का जो सेपरेशन है वो आपको इंडेंटेशन से पता चलेगा। अगेन जब ये करके दिखाऊंगा आपको तो बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगा कि इंडेंटेशन क्या है। अब बात करते हैं कमेंट्स की। तो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आपको कमेंट लिखना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप डेवलपमेंट कर रहे होते हो तो आप बेसिकली जो लाइन ऑफ कोड लिखते हो या प्रोग्राम लिखते हो वो सब किसी को प्रोग्राम देख के समझ नहीं आ पाता है कि क्या आपने उस प्रोग्राम में करने की कोशिश की है या कौन सा लॉजिक लिखा है। तो हमेशा जब भी आप डेवलपमेंट करते हो बड़ी बड़ी कंपनियों में, तो वो आपको हमेशा बोलते हैं कि आप जो है हमेशा कमेंट्स प्रॉपर लिखो अपने Python प्रोग्राम में। नॉट ओनली Python प्रोग्राम, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप यूज़ कर रहे हो, कमेंट्स लिखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और Python में दो टाइप के कमेंट्स होते हैं, सिंगल लाइन कमेंट और मल्टीपल लाइन कमेंट। यानी कि या तो आप एक लाइन का कोई छोटा सा डिस्क्रिप्शन दे सकते हो या फिर बहुत मल्टी लाइंस के डिस्क्रिप्शन वगैरह भी डाल सकते हो। ठीक है, अगेन मैं जैसे कि एग्जांपल के लिए फिर से अगर मैं बात करूँ, टीवी रिमोट पे आते हैं तो टीवी रिमोट में लेट्स से आपने एक बटन बनाया, वो बटन जो है वो वॉल्यूम कम या ज़्यादा करने का काम करता है। ठीक है, तो जब आप प्रोग्राम लिखोगे, उसके लिए Python प्रोग्राम लिखोगे, तो आप एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो which is going to be your comment. तो कमेंट में बेसिकली आप बता दोगे कि ये वाला जो कोड है वो वॉल्यूम जो है कम या ज़्यादा करने के लिए बनाया हुआ है। तो उससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम जैसे कोई और बंदा आके जब आपका कोड देखता है Python का तो उसको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा कि ये जो प्रोग्राम है ये इस चीज़ के लिए बनाई गई है और उसका पर्पस उसको क्लियर हो जाएगा। तो इससे उसको प्रोग्राम समझने में या आपका कोड समझने में आसानी होती है। देखो, जब भी आप प्रोग्राम बनाते हो आप सिर्फ ये मत सोचो कि उस प्रोग्राम पे सिर्फ आप काम करने वाले हो। जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वो एक जो एक प्रोजेक्ट पे बहुत से लोग काम कर रहे होते हैं, ठीक है, एक प्रोजेक्ट पे में भी पचास या सौ लोग काम कर रहे होते हैं। तो बेसिकली आपका प्रोग्राम दूसरे बंदे को समझ आना बहुत ज़रूरी है। और जो दूसरी सिचुएशन है, हो सकता है कि आपको, आप जिस जॉब में अभी थे आप वो जॉब छोड़ के आपको लेट्स से कोई और अच्छी पोजीशन पे जॉब मिल गई या दूसरी कंपनी में जॉब मिल गई तो आप जाना चाहते हैं, तो उस केस में आपको अपना हैंड ओवर देना होता है, यानी कि उस प्रोजेक्ट का बेसिकली आपको पूरा का पूरा दारोमदार है, आप किसी और को दे देकर निकलोगे उस प्रोजेक्ट से और दूसरे प्रोजेक्ट में चले जाओगे। तो उस केस में भी अगर आपके जितने भी आपने प्रोजेक्ट्स या प्रोग्राम वगैरह लिखे हैं उसमें अगर कमेंट वगैरह नहीं लिखा होगा तो वो किसी को ईजिली समझ नहीं आएगा। तो ये सब बेसिकली रियल लाइफ सिचुएशन है जिसके लिए आपको कमेंट्स वगैरह यूज़ करने बहुत ज़रूरी हैं। इसके बाद बात करेंगे वेरिएबल क्रिएशन की। वेरिएबल क्रिएशन यानी कि जब भी आप डील करते हो कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तो आपको बहुत सारा आप इंटरेक्शन करते हो, ठीक है। जैसे कि जैसे अगर आप रियल लाइफ की फिर से बात करते हैं तो आप किसी से मिलते हो तो आप उससे उससे हाय हेलो कुछ बोलते हो, तो वो इंफॉर्मेशन बेसिकली टेम्परेली उस बंदे के दिमाग में स्टोर होती है, ठीक है। अब कंप्यूटर लैंग्वेज में वो चीज़ें नहीं है कि आप किसी के दिमाग वाली चीज़ नहीं है, आपको कहीं ना कहीं स्टोर करना होगा। तो वेरिएबल वो वेरिएबल है वो आपको बेसिकली आप वेरिएबल को यूज़ करके कोई भी चीज़ टेम्परेली स्टोर कर सकते हो, ठीक है। अब ये अगेन ये जब मैं एग्जांपल में दे के बताऊंगा तो बहुत ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। और वेरिएबल यूज़ करना Python में बहुत ही ईजी है। अगेन जो वेरिएबल है और इसका डेटा टाइप से भी बहुत लेना देना है जो, तो उसको हम देखेंगे अगेन। आई थिंक ये बेटर रहेगा कि जब मैं उस पर जब अब मैं प्रैक्टिकल करूं तो आपको समझाऊंगा ये फिर से। अब बात करते हैं फिर से डेटा टाइप्स की। तो ये डिफरेंट टाइप की डेटा टाइप्स है जो कि Python language में अवेलेबल है, ठीक है। जैसे ये स्ट्रिंग हो गया, तो स्ट्रिंग जब भी आप स्ट्रिंग से डील करोगे यानी कि आपके जो वर्ड्स हो गए या सेंटेंस हो गए उसमें डील करोगे तो आप हमेशा स्ट्रिंग डेटा टाइप यूज़ करोगे। न्यूमेरिक डेटा टाइप आपको तब यूज़ करना है जब आप कोई अरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हो। फॉर एग्जांपल जैसे आप जो भी है एडिशन परफॉर्म कर रहे हो, सब्ट्रैक्शन कर रहे हो, मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो या कोई भी अरिथमेटिक टाइप के ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हो तो उसके लिए आपको न्यूमेरिक डेटा टाइप यूज़ करना पड़ेगा।
और उसके बाद आता है सीक्वेंस डेटा टाइप। तो सीक्वेंस डेटा टाइप भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है Python में, स्पेशली लिस्ट। तो जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन वगैरह बनाते हो तो उसमें आपकी क्या होती है, कोई सिमिलर टाइप की चीज़ें होती हैं नेचर की, उस टाइप की चीज़ों को आप कहीं ना कहीं स्टोर करते हो। जैसे कि अगर मैं फिर से एक एग्जांपल लेना चाहूँ कि जैसे आप किसी शॉपिंग मॉल में गए और वहाँ पे आप ग्रॉसरी शॉप में गए, तो ग्रॉसरी शॉप में बहुत ही डिफरेंट टाइप की चीज़ें होती है। जैसे एक बहुत सा, एक बहुत बड़ा काउंटर होता है जिसमें सारे फल फ्रूट्स वगैरह रखे होते हैं। तो फल फ्रूट्स को बेसिकली आप डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट टाइप्स को स्टोर करना चाहोगे और वो सब स्टोर करने के लिए आप या तो लिस्ट या टपल टाइप के जो हैं डेटा टाइप यूज़ कर सकते हो। और सिमिलरली जो डिक्ट है वो थोड़ा बहुत सिमिलर होता है इसके नेचर का, लेकिन उसमें कुछ वेरिएशंस हैं तो इसकी भी बात करेंगे। और उसके बाद जो है ये रिमेनिंग data types है जो कि इतने ज़्यादा यूज़ नहीं होते हैं other than boolean data type. तो जो हमारा मेन फोकस रहेगा वो उन सब चीज़ों पे रहेगा जिसका यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा होता है, और जो कम यूज़ होते हैं उसकी बातें बाद में करेंगे या बहुत ही मतलब कम करेंगे उसकी बात। अगर आपको फिर भी कुछ स्पेसिफिकली पूछना हो या कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं उसको ज़्यादा डिटेल में समझा दूंगा आपको। अब डेटा टाइप डिक्लेयर कैसे करते हैं, तो डेटा टाइप जो है Python में वो बताने के लिए कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। Python खुद ही बहुत समझदार है, वो खुद से समझ जाता है कि कौन सा डेटा टाइप यूज़ करना है बेस्ड ऑन द वैल्यू जो आप दे रहे हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ वेलकम टू Python, तो वेलकम टू Python एक स्ट्रिंग है Python में, और ये जो स्ट्रिंग है इसको स्टोर करने के लिए हमने ये लेफ्ट में वेरिएबल यूज़ किया है। वेरिएबल का नाम यहाँ पे है एक्स वाई जी, ठीक है। तो जब भी आपका वेरिएबल नेम होगा वो हमेशा इक्वल टू के लेफ्ट साइड में होगा और जो वैल्यू होगी वो हमेशा राइट साइड में होगी। ये जो है ये पैटर्न हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में फॉलो होता है, नॉट ओनली इन Python. जब भी कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप यूज़ करोगे तो लेफ्ट साइड में जो भी है वो आपका वेरिएबल नेम होगा और राइट साइड में हमेशा वैल्यू होगी। और वैल्यू की जगह राइट साइड में एक्सप्रेशन भी हो सकता है। तो एक्सप्रेशन बेसिकली क्या है, जिसको कैलकुलेशन वगैरह कुछ हो सकती है, उस कैलकुलेशन को परफॉर्म करने के बाद एक वैल्यू निकलेगी और वो वैल्यू फिर से लेफ्ट वाले जो वेरिएबल होगी उसको असाइन हो जाएगी। तो मोटा मोटा बात करें तो सिंटैक्स हमेशा आपका हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में वेरिएबल असाइनमेंट वगैरह का सेम ही रहता है। अब यहाँ पे अब देखो तो मैंने ये पहला एग्जाम्पल लिया था स्ट्रिंग का। अगर इसके बाद आप देखो तो सेकंड वाले में हमने न्यूमेरिक वैल्यू रखा हुआ है राइट साइड में, यानी कि बीस, बीस जो है वो न्यूमेरिक वैल्यू है। तो जब एक्स वाई जी को आप सिंपली असाइन कर सकते हैं, x Y Z equal to बीस लिखा हुए तो ये वैल्यू एक्स वाई जी को असाइन हो जाएगी। तो ये सिर्फ वन लाइन का कोड है, इसके लिए ना तो आपको ये जो वेरिएबल है तो वेरिएबल डिक्लेरेशन वगैरह या वेरिएबल के लिए कुछ नहीं लिखना होता। सिमिलरली वैल्यू असाइन करने के लिए भी सिर्फ आप यहाँ पे डायरेक्टली वैल्यू असाइन कर सकते हो। Python ऑटोमेटिकली जो ये वैल्यू देख के समझ जाएगा कि ये जो वैल्यू है ये इंटीजर टाइप की वैल्यू है और इसके लिए ये इसको as a integer data type treat करेगा एक्स वाई जी को, ठीक है। सिमिलरली अगर वैल्यू आपकी डेसिमल टाइप की होगी तो उसको Python as a float value करेगा ट्रीट। और सिमिलरली अगर आपकी कॉम्प्लेक्स डेटा टाइप होगी या लिस्ट डेटा टाइप है या टपल वगैरह है तो डिफरेंट डिफरेंट Python जो है वो बेस्ड ऑन जो भी वैल्यू आप दे रहे हो उसके अकॉर्डिंगली समझ जाएगा कि ये वेरिएबल का डेटा टाइप क्या रखना है और वो खुद से वो डिसीजन ले लेगा। कुछ सिचुएशन ऐसी भी हो सकती है जिसमें आपको data types चेंज करने पड़ पड़ सकते हैं, तो उसके लिए डेटा टाइप या फिर उसको बेसिकली टाइप कास्टिंग बोल सकते हैं। टाइप कास्टिंग का कॉन्सेप्ट होता है। तो अगर एक वैल्यू को दूसरी वैल्यू में मेरे को कन्वर्ट करना है तो मैं टाइप कास्टिंग यूज़ कर सकता हूँ। अगेन इसकी बात भी बाद में करेंगे, अभी के लिए फिर से आगे बढ़ते हैं। और ये है कुछ रिमेनिंग data types जो कि थोड़ा से थोड़े से कम यूज़ में होते हैं। जो भी मैंने आपको पहले दिखाए थे वो ज़्यादा से ज़्यादा वो data types यूज़ होते हैं Python में, और ये सब जो है वो थोड़े बहुत कम यूज़ होते हैं। लेकिन अगेन जब भी आप Python वगैरह सीख रहे हो या कोई भी प्रोग्रामिंग सीख रहे हो तो आपको जितनी भी data types है उसकी अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। भले ही कुछ ऐसे data types होंगे जिसका यूज़ आप बहुत कम करोगे, लेकिन उसका आपको एक बेसिक लेवल का अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे मैंने जुपिटर में प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हमने different different data type basically एक वेरिएबल में डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू असाइन की हुई है, उसको प्रिंट करवा रहे हैं। और उसके बाद Python में एक वेरिएबल होता है, सॉरी वेरिएबल नहीं, Python में एक फंक्शन होता है टाइप फंक्शन। तो टाइप फंक्शन जब भी आप यूज़ करोगे तो वो आपको बता देगा कि ये जो वेरिएबल है इसका डेटा टाइप क्या है, या बेसिकली जो डेटा है उसका डेटा टाइप क्या है। तो इस केस में आप देख रहे हो हमने लिखा है X Y Z equal to welcome to Python, और हमने जो है टाइप फंक्शन यहाँ पे यूज़ किया है। और टाइप एक्स वाई जी अगर हम करेंगे तो वो क्लास स्ट्रिंग रिटर्न करेगा, और यहाँ पे हमने प्रिंट फंक्शन यूज़ किया है उसको प्रिंट करवाने के लिए। तो यहाँ पे आप देखोगे नीचे इस वाले सेल में आप आउटपुट देख सकते हो कि यहाँ पे आपका क्लास स्ट्रिंग आउटपुट आया है। सिमिलरली यहाँ पे आपका क्लास इंटीजर आउटपुट आया है, क्योंकि ये जो वैल्यू थी वो इंटीजर टाइप की वैल्यू है। और सिमिलरली ये जो वैल्यू है वो फ्लोट डेटा टाइप की वैल्यू है। तो Python देखो खुद से ही समझदार है, सिर्फ हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वैल्यू असाइन कर रहे हैं इस वेरिएबल को, और जब हम टाइप देख रहे हैं उस वेरिएबल का तो ये हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप बता रहा है बेस्ड ऑन द वैल्यू जो हमने असाइन किया है। तो ये बहुत ही एक सिंपल सा एग्जाम्पल था सारे data types का, आप देख सकते हो कैसे वैल्यूज़ असाइन हो रही है। सिमिलरली अगर आप इसको लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो, या कुछ समझ में ना आए तो पूछ लेना। अब बात करते हैं टाइप कास्टिंग की। तो टाइप कास्टिंग एक ऐसी चीज़ है, कई बार क्या होता है कि आपको लेट्स से कि अगर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 10 लिखा हुआ है। अब ये 10 क्या हो सकता है, ये 10 न्यूमेरिक भी हो सकता है, या ये वाला जो 10 है वो आप इसको एज अ स्ट्रिंग भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप बोल सकते हो कि आ, मैंने 10 साल पहले ये प्रोग्राम बनाया था, ठीक है। तो ये 10 यहाँ पे आप एज अ लेस से स्ट्रिंग में यूज़ कर रहे हो, एज अ न्यूमेरिक नहीं यूज़ कर रहे हो, तो उस केस में आप क्या, आपको मे बी इस वैल्यू को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना पड़ सकता है। या सिमिलरली कुछ केसेस में ऐसे हो सकता है कि आपकी वैल्यू स्ट्रिंग में है, उसको आपको इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम टाइप कास्टिंग यूज़ करते हैं। टाइप कास्टिंग में क्या होता है कि पहले तो आपने बेसिकली अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो एक्स वाई जी मैंने स्ट्रिंग लिखा, ठीक है। अगर X Y Z equal to दस लिखते तो वो numeric value as a numeric treat करता Python इसको। लेकिन यहाँ पे मैंने अब एस टी आर लिख दिया है, ठीक है, वैल्यू के आगे। तो क्या हो रहा है कि ये जो वैल्यू टेन है वो एज अ स्ट्रिंग ट्रीट करेगा Python, ठीक है। तो ये अगेन ये जब करेंगे तो आपको क्लियर होगा कि इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं और इसका कितना फ़ायदा है। ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा बाद में कि इन सब की ज़रूरत कहाँ पड़ती है। स्पेशली जब यूज़र से इनपुट वगैरह लेते हैं तो वो एज अ स्ट्रिंग इनपुट आता है, फिर उसको हम कई बार अगर हमें मैथमेटिकल ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं तो हमें इंटीजर में कन्वर्जन वगैरह करना होता है। तो इस सब पे आते हैं। अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि अगर किसी भी डेटा टाइप को आपको किसी भी एक डेटा टाइप को दूसरे टाइप से कन्वर्ट करना है तो आप टाइप कास्टिंग यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं स्ट्रिंग्स की डिटेल में, ठीक है। अब जितने भी डेटा टाइप्स थे, स्पेशली जो अपना है स्ट्रिंग, लिस्ट और डिक्ट एंड टपल, ये सब की डिटेल में बात करेंगे कि क्योंकि ये सब जो है बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रिंग की। तो स्ट्रिंग को असाइन करने के लिए बेसिकली ये वेरिएबल हो गया हमारा एक्स वाई जी और हमने इक्वल टू डाला और यहाँ पे जो भी हमारा मैसेज था वो हमने लिख दिया, जैसे कि वेलकम टू Python या हेलो वर्ल्ड। तो ये जो वैल्यू है ये एज अ स्ट्रिंग वैल्यू है। तो अब बात करते हैं ये कंप्यूटर कैसे इसको समझता है या बेसिकली कैसे वैल्यू असाइन होती है और कैसे इसको कंप्यूटर ट्रीट करता है, कैसे प्रोसेस करता है या कैसे इसकी इंडेक्सिंग वगैरह करता है। तो जब भी आपने इस टाइप की वैल्यू आप लिखोगे तो आप लॉजिकली ये समझ लो कि वो वैल्यू कुछ इस तरह से जो है स्टोर की जाती है, ठीक है। और इस तरह से वैल्यू मेमोरी में स्टोर की जाती है और इस तरह से उसको नीचे एक इंडेक्सिंग नंबर यानी कि एक सीक्वेंस नंबर टाइप का दे दिया जाता है। तो यहाँ पे जैसे आपका वेलकम टू Python था, तो ये वेलकम टू Python जो है as a as a array, अभी मैं एरे खैर इतना बात नहीं करना चाहता, लेकिन जो array as a array treat होता है Python में, तो यहाँ पे जो भी आपके जितने भी लेटर्स थे वो इंडिविजुअली एक एक लेटर यानी कि आप बोल सकते हो एक एक जो ब्लॉक, अगर आपको आसानी से समझाने के लिए हम जस्ट बोलते हैं कि आपका हर लेटर एक ब्लॉक में सेव हो रहा है और हर ब्लॉक का बेसिकली एक नंबर है। जैसे आपका जो डब्लू है उसका नंबर ज़ीरो है, उसके बाद जो नेक्स्ट लेटर है या नेक्स्ट कैरेक्टर है उसका नंबर एक है, और ऐसे ही हर ये जो लेटर है ये इंक्रीमेंट होते जाते हैं यानी बढ़ते जाते हैं, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाली है ये इसको बोलते हैं वैल्यू और उसके जो नीचे है उसको बोलेंगे हम एरे इंडेक्स, ठीक है। अगर लेट्स से आपको इस एरे में से आपको लेट्स से सिर्फ पांचवा कैरेक्टर प्रिंट करवाना है तो आप वो कर सकते हो। जैसे कि आपको सिर्फ पांचवा एलिमेंट या कैरेक्टर प्रिंट करवाना है तो वो सब चीज़ें आप कर सकते हो। या लेट्स से आप सिर्फ लास्ट वाला कैरेक्टर देखना चाहते हो कि ये जो वैल्यू है इसमें से लास्ट वाला कैरेक्टर कौन सा है, तो वो भी हम कर सकते हैं।
ठीक है तो इसको बेसिकली ये जो स्ट्रिंग से रिलेटेड जितने भी ऑपरेशंस होते हैं उसको हम बोलते हैं या तो स्ट्रिंग उसको हम स्ट्रिंग मैं बोलूँगा स्ट्रिंग स्लाइसिंग ठीक है, या उसको हम बोलते हैं ट्रेवर्स कैसे कर रहे हैं स्ट्रिंग को। अब ये तो हो गया पॉजिटिव वे में, ठीक है, आप स्टार्टिंग से यानी स्टार्टिंग से लेके आप फ्रंट वे में इसको letter by letter next letter by letter यानी कि आप आगे की तरफ़ मूव कर रहे हो। अब कुछ सिनेरियो में ऐसा भी हो सकता है कि यानी आप लास्ट से वैल्यू लेके और वापस उसको पीछे की तरफ़ देखना चाहते हो, ठीक है, जैसे कि स्ट्रिंग रिवर्स वगैरह के केसेस में होता है। तो उस केसेस में जो है आपको नेगेटिव नंबर यूज़ करना है। जैसे कि यहाँ पे जैसे हमने देखा, या तो इसको आप ज़ीरो वन टू थ्री इस वे में आप इसको रीड कर सकते हो, या इसका आप समझ लो एक नेगेटिव एरे इंडेक्स भी होता है, जो कि आपको इस तरह से दिखेगा। तो जो आपकी लास्ट की वैल्यू है उसका नंबर होगा माइनस वन, और उसके बाद जो सेकंड लास्ट है उसका होगा माइनस टू, फिर जो थर्ड लास्ट है उसका माइनस थ्री, और ऐसे ही ये धीरे धीरे माइनस वन से डिक्रीमेंट होता जाएगा। ठीक है, तो अभी बात करते हैं कि अगर हम इसको रीड करना चाहे तो वो कैस, कैसे होगा Python में। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए अगेन वही वाला जो हमारा एग्जाम्पल था कि एक्स वाई जी को हमने welcome to Python value assign करवा दी और हमने जब प्रिंट स्टेटमेंट लिखा एक्स वाई जी तो हमें आउटपुट मिला है वेलकम टू Python. अब यहाँ पे अगर लेट्स से मैं एक्स वाई जी और ज़ीरो इंडेक्स यानी कि जो ज़ीरो इंडेक्स पे वैल्यू है सिर्फ मैं वो देखना चाहूँ तो उसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा एक्स वाई जी और उसके बाद ये स्क्वायर ब्रैकेट्स है ये यूज़ होंगे और स्क्वायर ब्रैकेट्स में आप लिखोगे ज़ीरो तो ये आपको ये वाला जो सिर्फ वैल्यू है वो आपको प्रिंट करवा के देगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो सिर्फ डब्लू प्रिंट हुआ है, पूरे का पूरा वेलकम टू Python प्रिंट नहीं हुआ है। तो इसी एग्जाम्पल को अगर मैं बोलूँ कि जैसे मेरे को पहले जो छः कैरेक्टर चाहिए, मेरे को पूरे का पूरा वेलकम टू Python नहीं देखना है और मेरे को सिर्फ पहला कैरेक्टर भी नहीं देखना है, मेरे को पहले छः कैरेक्टर देखने हैं, तो उस केस को हम बोलते हैं स्लाइसिंग, स्ट्रिंग स्लाइसिंग। तो स्ट्रिंग स्लाइसिंग में क्या होता है कि जो भी आपका वेरिएबल है जिसमें स्ट्रिंग असाइंड है उसको यूज़ करो। तो एक्स वाई जी को हमने यूज़ किया और उसके बाद हम यहाँ पे स्लाइसिंग उसका करना शुरू करेंगे। तो स्लाइसिंग के लिए हमें स्टार्टिंग पोजीशन और एंडिंग पोजीशन चाहिए होगी, यानी स्टार्ट कहाँ से करना है। तो हम बोले कि ज़ीरो से स्टार्ट कर और पहले जो है आ, मतलब ज़ीरो से स्टार्ट कर और सेवन तक एंड कर दे। तो ये क्या करेगा, ज़ीरो से लेके सिक्स तक आपको कैरेक्टर प्रिंट करवाएगा। ठीक है, सेवन्थ जो भी आपकी एंडिंग वैल्यू होगी वो वाली वैल्यू प्रिंट नहीं करवाता है वो, क्योंकि वो एक्सक्लूड किया होता है। तो यानी आपका ज़ीरो से लेके सिक्स तक, यानी ज़ीरो पे हमारा डब्ल्यू शुरू हो रहा था और सिक्स पे ई ख़त्म हो रहा है, यानी ये ज़ीरो से लेकर सिक्स तक के एरे इंडेक्स में जितनी भी वैल्यू है वो प्रिंट करवा देगा। तो इसलिए आप यहाँ देख रहे हो वेलकम मैसेज प्रिंट करवाया हुआ है।
और सिमिलरली आप ये जो सेम चीज़ है इसको नेगेटिव स्लाइसिंग भी कर सकते हो, यानी कि आप बता रहे हो कि मेरे को, मैंने यहाँ पे लिखा जो स्टार्टिंग रेंज है उसको मैंने बोला हुआ है माइनस सिक्स, यानी कि माइनस सिक्स कहाँ पे है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो माइनस सिक्स जो है वो यहाँ पे है जिसकी जिसकी वैल्यू है पी। तो मैं इसको बोल रहा हूँ माइनस सिक्स से लेके मेरे को एंड तक जितनी भी वैल्यू है वो दिखा दे। अगेन एंड पे यहाँ पे देखोगे मैंने कोई वैल्यू नहीं डाला है, तो इसलिए ये पूरा एंड तक जितनी भी वैल्यू होगी वो उठा लेगा। तो यानी माइनस सिक्स से लेके इसने यहाँ तक राइट साइड तक जितनी भी वैल्यू थी वो सारी उठा ली और हमें ये जो Python है लिखा हुआ ये यहाँ पे इसने प्रिंट करवा दिया। ठीक है, तो अब तक जितना भी हमारा थ्योरेटिकल था वो ख़त्म हो गया। अब बात करते हैं थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल करते हैं। चलो तो जुपिटर नोटबुक खोलते हैं और उसमें प्रोग्राम लिखना शुरू करते हैं। ठीक है, तो मैंने जुपिटर नोटबुक खोल लिया और यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी एक वेरिएबल ले लेते हैं। वेरिएबल का नाम आप कुछ भी रख सकते हो, तो इस केस में मैं वेरिएबल का नाम फ्रूट रखता हूँ और इसको हम वैल्यू असाइन करते हैं स्ट्रिंग टाइप की। ठीक है, तो हम लिखते हैं एप्पल। अब इसमें लेट्स से मेरे को जो सिर्फ पहला कैरेक्टर अगर देखना है, ठीक है, तो उसके लिए हमें जो यूज़ करना है फ्रूट और उसके बाद जो स्क्वायर ब्रैकेट्स होती है, यानी ये वाली ब्रैकेट है, इसको स्टार्ट एंड क्लोज करना है और इसके अंदर आपको इंडेक्स पोजीशन बतानी है। तो जैसा कि आपने एग्जाम्पल में देखा, अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो लिखूँगा तो वो ज़ीरो जो आपका फर्स्ट लेटर होता है उसका इंडेक्स पोजीशन ज़ीरो होता है, तो यानी इस केस में ये एप्पल का सिर्फ ए प्रिंट करवा के हमें देगा। यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं और कंट्रोल एंटर प्रेस करेंगे तो ये एग्जीक्यूट होगा और हमें आउटपुट देगा यहाँ पे। ठीक है, अब एग्जाम्पल लेते हैं। इसके नीचे मैं एक सेल और इंसर्ट कर लेता हूँ, तो उसके लिए इंसर्ट और इंसर्ट सेल बिलो पे आपको जाना है और यहाँ पे हम प्रिंट करते हैं। जैसे मेरे को फर्स्ट तीन लेटर जो हैं वो प्रिंट करवाने हैं, तो उस केस में मैं बोलूँगा ज़ीरो, ज़ीरो हमारी जो स्टार्टिंग रेंज है। तो जैसे मैं बोल रहा हूँ फर्स्ट थ्री, तो उस केस में हमें स्टार्टिंग पोजीशन भी बतानी होगी और एंडिंग पोजीशन भी बतानी होगी। तो ये हो गई ज़ीरो हमारी स्टार्टिंग पोजीशन और उसके बाद हमें बतानी है हमारी एंडिंग पोजीशन। तो मैं बोल रहा हूँ फर्स्ट थ्री लेटर्स चाहिए मुझे, तो मैंने ज़ीरो टू थ्री बोल दिया। अब कंट्रोल एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे हमें ए पी पी का आउटपुट मिला, यानी कि हमारा जो पहले तीन लेटर्स थे वो प्रिंट इसने करवा दिए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे फिर से जाते हैं इंसर्ट सेल बिलो करते हैं और यहाँ पे हम जो नेगेटिव इंडेक्स की बात करते हैं। तो लेट्स से मेरे को ये पूरे का पूरा प्रिंट करवाना है रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है, या लेट्स से मेरे को लास्ट थ्री आइटम लेने हैं, तो लास्ट थ्री आइटम अगर हमें लेने हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस थ्री, बिकॉज हमारा जो स्टार्टिंग रेंज है वो पीछे से है, यानी रिवर्स ऑर्डर में है, तो हमने लिखा माइनस थ्री। उसके बाद हम यूज़ करेंगे कॉलन और उसके बाद लिखेंगे, उसके बाद एक्चुअली कुछ भी लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगर आप कुछ नहीं लिखोगे तो ये आपको लास्ट की थ्री वैल्यूज़ दे देगा। तो यहाँ पे कंट्रोल एंटर प्रेस करते हैं, यहाँ पे जो आपका आउटपुट है वो है पी एल ई। ठीक है, तो ये जो लास्ट के आपके थ्री कैरेक्टर्स हैं वो आपको एज अ आउटपुट मिल गया है।
अब यहाँ पे अगर आपको कुछ इस टाइप के आप क्वेश्चन पूछना चाह रहे हो कि एक तो यहाँ पे इंडेक्स मतलब हम स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ क्यों कर रहे हैं, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ही नंबर क्यों दे रहे हैं, तो अगेन ये सब जो है ये सिंटेक्स का पार्ट है, ठीक है। तो जैसे हमने बात किया था सिंटेक्स, सिंटेक्स बताता है कि किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को आपको किस तरीके से लिखना है ताकि कंप्यूटर को कैसे बेसिकली पता चलेगा। तो ये जो है Python का सिंटेक्स है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा डीप में कुछ भी समझने की ज़रूरत नहीं है। तो बेसिकली जब भी आप स्ट्रिंग या लिस्ट में इंडेक्स यूज़ करोगे तो इंडेक्स के लिए हमेशा आपको ये स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ करना पड़ेगा और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आप इंडेक्स नंबर बताओगे। तो यहाँ पे इसीलिए हमने ये जो फ्रूट्स है, फ्रूट ये हमारा वेरिएबल है, इसके अंदर जो हम सिर्फ फर्स्ट लेटर में इंटरेस्टेड थे तो हमने यानी उसका इंडेक्स नंबर ज़ीरो दे दिया। और सिमिलरली अगर आपको स्लाइसिंग करना है, यानी कि कोई रेंज ऑफ वैल्यू उठानी है, यानी ज़ीरो से लेके लेसे फर्स्ट थ्री वैल्यू उठानी है, तो हमने ज़ीरो से थ्री तक बता दिया वैल्यू। और उस केस में यानी स्टार्टिंग और एंडिंग वाले रेंज के बीच में आपको कॉलन का यूज़ करना है, ये भी सिंटेक्स का पार्ट है, ठीक है। तो होपफुली अभी तक सब कुछ बहुत क्लियर था। अगर कुछ भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। यहाँ पे अगर जैसे मेरे को पूरे का पूरा जो ये वर्ड है इसको रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करवाना है तो उसके लिए Python में इनबिल्ट कोई भी फंक्शन नहीं होता है। जो आपको यूज़ करना है वो आपको करना है, यहाँ पे लिखिए प्रिंट और फ्रूट, यहाँ पे आप इसको स्टार्टिंग रेंज में दो खाली छोड़ दो और एंडिंग रेंज भी खाली छोड़ दो और लास्ट में आपको लिखना है माइनस वन। तो ये क्या करेगा, ये आपका जो ये एप्पल आपने लिखा था इसको रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करवा के आपको दे देगा, ठीक है। तो जो यहाँ पे स्लाइसिंग हम कर रहे हैं उसमें हम बता रहे हैं स्टार्टिंग रेंज, तो यानी स्टार्टिंग पॉइंट हम क्या बोल रहे हैं, हम उसको कुछ नहीं बोल रहे हैं स्टार्टिंग पॉइंट, और एंडिंग पॉइंट हम क्या बोल रहे हैं, एंडिंग पॉइंट में भी हम कोई वैल्यू नहीं दे रहे हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर हमने स्टार्टिंग पॉइंट में कुछ भी नहीं दिया है तो ये ज़ीरो से शुरू होगा काउंटर, ठीक है। और एंडिंग रेंज में भी हमने कुछ नहीं दिया है तो वो पूरी की पूरी जितनी भी लेंथ है उसकी, यानी लिस्ट की जितने भी कैरेक्टर्स हैं उसमें, वो सारी वैल्यू पे वो ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। और जो लास्ट वाला यहाँ पे हम बता रहे हैं माइनस वन, वो हम बता रहे हैं कि बेसिकली ट्रेवर्सिंग किस ऑर्डर में करना है। अगर मैं ज़ीरो अगर यहाँ पे हम कुछ नहीं लिखते हैं तो वो पॉजिटिव ऑर्डर में करता है, अगर मैं माइनस वन लिखता हूँ तो वो नेगेटिव ऑर्डर में बेसिकली जाएगा। क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो रही है इसलिए यहाँ पे इसको क्लोज़ करते हैं और नेक्स्ट लेसन में बात करेंगे लिस्ट डेटा टाइप की, और उसमें हम लोग पूरा समझेंगे कि लिस्ट क्या है, उसको कैसे यूज़ करना है, किस सिनेरियो में यूज़ कर सकते हैं, रियल लाइफ उसका यूज़ केस क्या है, वो सब चीज़ें। तो अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट वगैरह में लिखो, और आपको अगर और भी इजी लैंग्वेज में समझना चाहते हो या कुछ कुछ भी आप बताना चाहते हो कि ऐसे नहीं इस वे में समझाओ, तो वो सब जो भी आपका फीडबैक है वो मेरे को कमेंट सेक्शन वगैरह में बता दो, ताकि मैं जो अगली वीडियो बनाऊँ उसमें वो सब चीज़ें इंप्रूव कर लूँ।